तो चलिए आज मैं आपको कहानी सुनाता हूँ यूरोप की आजादी की लडाई की या अगर और सही लवजों में कहें तो यूरोप के अलग-अलग इलाकों में जो अलग-अलग वक्त पे आजादी की लडाईयां हुई उन आजादी की लडाईयों की कहानी मैं सुनाता हूँ आपको और ये जो आजादी की लडाईयां थी ये शुरू हुई आज से करीब करीब 200 साल पहले यानि की 1800 के आसपास के टाइम में और फिर ये आजादी की लडाईयां चलती रही अगले 100 सालों तक और करीब 1900 के स्टार्टिंग तक ये लडाईयां यूरोप के अलग-अलग हिस्सों में चली है तो ये बात सुनके थोड़ा सा अजीब लगता है क्योंकि अगर आप 1800 से लेकर 1900 का टाइम देखिए तो उस टाइम पे पूरी की पूरी दुनिया में यूरोप का राज हुआ करता था नौर्थ हमारेका, साउथ हमारेका, आस्ट्रेलिया, आफ्रिका, इंडिया, चाइना इन तमाम पूरे इलाकों में यूरोप का राज हुआ करता था और खास तोर पे अगर देखा जाये तो West Europe वाला इलाका सबसे पहले जो Super Parts बने थे वो थे Spain और Portugal इनके बाद फिर अगले Super Parts बने Britain और France इनके बाद फिर अगले Super Parts बनने की तयारी में था Germany तो पूरी दुनिया में उस टाइम पे Europe का राज हुआ करता था तो अब सवाल ये उठता है कि जब पूरी की पूरी दुनिया में Europe का राज है और पूरी की पूरी दुनिया उस टाइम पर लगलग इलाकों में लड़ रही थी इन Europe के लोगों से हम हिंदोस्तान उस टाइम पर लड़ाई कर रहे थे इन Europe के लोगों से तो सवाल उठता है कि यूरोप को किस से आजादी चाहिए थी जब पूरी दुनिया में यूरोप का राज है तो यूरोप को किस चीज से आजादी चाहिए तो इस सवाल को समझने के लिए आपको पहले इस चीज का आइडिया लेना पड़ेगा कि ये आजादी का क्या मतलब होता है तो ये जो लव्ज है आजादी इस लव्ज के माइने हर किसी के लिए अलग-अलग होते हैं अब जैसे आपको example देता हूँ अगर आप किसी industry में काम करने वाले मजदूर से ये पूछे कि अच्छा तुम्हारे लिए आजादी क्या है या तुम्हारी जिंदगी में ऐसा क्या किया जाए कि तुम्हें ये महसूस हो कि तुम थोड़े आजाद हो गए हो तो उस मजदूर का जवाब ये आएगा कि अभी उसे 12-14 गंटे-16 गंटे काम करना पड़ता है तो वो अपनी जिंदगी नहीं जी पाता अपने परिवार को वक्त नहीं दे पाता तो अगर उसे सिर्फ 8 गंटे काम करना पड़े और सिर्फ 8 गंटे काम करके उसे ठीक ठाक पैसा मिल जाए कि वो अपने परिवार का गुजर बसर कर सके और वो जिस industry में काम कर रहा है वहाँ पे चीजे थोड़ा सा सही से हो अगर कोई accident हो जाता है या किसी मजदूर की मौत हो जाती है तो industry जिम्मेदारी ले उसके परिवार को संभालने की उसकी आगे की जिन्दगी को संभालने की और इसके अलावा अगर कोई मजदूर बीमार हो जाता है तो बीमारी के दोरान भी उसको उसकी salary मिलती रहे उसको पैसा नहीं काटा जाए उसका और अब पूरे की पूरे जितने भी मजदूर हैं वो अपनी पूरी की पूरी जिन्दगी लगा रहे हैं उस industry में काम करने के लिए उन्होंने क्या किया जिन्दगी पर उस इंडस्ट्री में काम किया तो उस इंडस्ट्री की भी जिम्मेदारी बनती है कि जब उनका production बढ़े तो उस चीज़ का फायदा मझदूरों को भी मिले कि उनकी भी जिन्दगी थोड़ी बहतर हो सके तो ऐसी जो तमाम तरे की चीजें हैं अगर ये सब चीजें कर दी जाएं तो एक इंडस्ट्री के आदमी को ये महसूस होगा कि हाँ अब वो आजाद है इसके अलावा जो जनरल तोर पे जो आजादियां हैं वो तो है ही कि आप कुछ भी खा सकते हो कुछ भी पहन सकते हो कहीं पे भी जा सकते हो कहीं रह सकते हो किसी से भी शादी कर सकते हो कोई भी भाशा बोल सकते हो ये सब जनरल आजादियां तो अलग से हैं तो ये जवाब आएगा किसी इंडस्ट्री में काम करने वाले आदमी का अगर यही सवाल आप किसी छोटे किसान से पूछे तो उसका जवाब बदल जाएगा उसका जवाब थोड़ा सा अलग आएगा छोटे किसान ऐसे लोगों को कहा जाता है जो खेती किसानी करते हैं पूरे सुबा से शाम तक महनत करते हैं खेतों में फसल उगाते हैं लेकिन उनके पास अपनी जमीन नहीं होती अपने खेत नहीं होते तो उन्हें खेती करनी पड़ती है उन लोगों के खेतों में जिन लोगों के पास बड़ी बड़ी जमीने हैं लेकिन काम करने वाले लोग नहीं हैं उनके पास तो वो लोग खेती किसानी उन लोगों की जमीन जी सके और ये चीज मैं आपको पहले बता चुका हूँ कि यूरोप में उस जमाने में ये होता था कि पूरे यूरोप की करीब आधी जमीन अलग-अलग राजा महराजाओं और उनके समाज के पास थी और बची हुई आधी जमीन करीब वो रोमन कैथोलिक चर्च और उनके सम जमीन नहीं हुआ करती थी तो ऐसे लोगों को कहा जाता है small farmers और हमारे हिंदुस्तान की अगर मैं बात करूं तो अभी आज के जमाने में हमारे देश में करीब 70% लोग खेती-किसानी के प्रोफेशन से जुड़े हैं और इन जितने भी लोग खेती-किसानी के प्रोफेशन से जुड़े हैं इनमें आधे से जादा लोग ऐसे हैं जिनके पास अपनी जमीने नहीं है या तो फिर कभी नहीं थी और अगर उनके पास जमीन सरकार ने उनको दे दी तो वो जमीन अब बिग गई है अब फिर से उनके पास जमीन नहीं है तो अगर आप ये सवाल की आजा अच्छा यही सवाल अगर आप किसी मिडल क्लास के स्टूरेंट से पूछें कि आजादी का क्या मतलब है तो वो स्टूरेंट यह जवाब देगा कि अगर जो भी राजा है या फिर जो भी सरकार है अगर वो अच्छे कॉलेजिस बनाए उनकी फीस कम हो और उस जमाने में ऐसा होता था जो जितने भी बड़े पोस्ट होते थे वो बड़े पोस्ट राजशाही के लोगों के लिए रिजर्व होते थे या फिर चर्च के लोगों के लिए रिजर्व होते थे तो यह मिडल क्लास स्टूरेंट का student के लिए और एक और चीज़ अब क्योंकि ये student हैं पढ़ाई लिखाई कर रहे हैं तो अब अगर राजा का कोई काम इनको पसंद नहीं आ रहा है तो ये सवाल उठा सकते हैं आवाज उठा सकते हैं उन policies के खिलाफ उन सरकारों और उन राजाओं के खिलाफ ये भी इनको हक और अधिकार होना चाहिए तो ये ये आजादी है middle class student के लिए यही सवाल आजादी अगर आप किसी औरत से पूछिए कि आजादी क्या है तो वो औरत का जवाब और अलग होगा वो औरत कहेगी कि सबसे पहले तो आप मेर existence को मानिये कि मैं भी ये काम इंसान हूँ और मुझे भी इंसानों के जैसे जीने का मौका मिले कि मैं भी पढ़ाई लिखाई कर सकूँ मैं भी कोई भी काम कर सकूँ कोई समाज के लोग आके मुझे मना नहीं कर सकते कि आप ये नहीं कर सकते वो नहीं कर सकते औरतों को भी property म पिलनी चाहिए क्योंकि वहां से उनकी आर्थिक आजादी शुरू होती है तो इस तरीके से औरतों का जवाब बलब होगा उन्हें भी अलग-अलग तरे के हक अधिकार चाहिए आजादी का एक हिस्सा ये भी है कि आप कहीं पे भी जा सको बिना डर के बिना किसी खौफ के हमारे लिए आजादी का मतलब कि सबसे पहले ये जितना पूरा समाज है हमारी आइडेंटिटी को माने कि हम जो हैं हमें वैसे रहने दे हमें थोपे नहीं कि समाज के लोग आके ये नहीं कहें कि ये हमारे धर्म के खिलाफ है समाज के खिलाफ है भगवान के खिलाफ है हम ज स्ट्रीज के मालिक हैं उनसे पूछे कि अच्छा क्या किया जाए कि आपको ये महसूस हो कि आप आजाद हैं तो ये बिजनेसमैन लोगों का जवाब ये आएगा कि हम कुछ भी बना सकते हैं हमें आजादी होनी चाहिए कोई राजा के लोग या सरकार के लोग आके हमें मना न बेच सकते हैं कुछ भी बना सकते हैं कहीं पे भी बेच सकते हैं कितने कभी बेच सकते हैं दस रुपे की चीज अगर मेरा मन करे तो मैं हजार रुपे की बेच सकूँ इस चीज को मैं आजादी कहूंगा अगर किसी राजा के लोग या किसी सरकार के लोग आके ये नहीं कहे कि आपने दас रुपए की चीज़ बनाई तो आप उससे 40 या 50 रुपए से ज़ादा की नहीं बेच सकते हैं तो बिजनेसमेन आदमी के लिए आजादी ये है कि वो कुछ भी बना सकता है कहीँ पे भी बेच सकता है कितनी भी कीमत में बेच सकता है वो businessman आदमें कितनी भी संपत्ति इकठा कर सकता है कोई राजा या सरकार के लोग आ कि ये नहीं कहेंगे कि आपने इतनी संपत्ति इकठा करली कि अब आप चाहिए जितना खरच करो आप खर्च नहीं कर पाऊगे तो बहतर ये है कि जब आप उकनी संपत्ति का अच्छा कासा हिस्स सरकार को दे दो ऐसा नहीं हो और बिजनसमेंस लोग जितनी भी संपत्ति कठा करें इस सब संपत्ति ट्रांस्वर हो उनके अगले वारिस के लिए कोई राजय सरकार के लोग आ कि यह नहीं गहें कि अब आप पूरी अपनी जिन्दगी जी ली है तो आपकी जितनी संपत्ती है आपके बेटे के लिए भी इतनी जादा है तो आपके बेटे के लिए आधी दे दी जाया आधी संपत्ती राज ये रख ले रहा है जिससे की बाकी गरीब लोगों का कुछ भला हो ऐसा नहीं होना चाहिए त businessman लोगों के लिए big capitalist लोगों के लिए और थोड़ा सा बदल जाता है तो आजादी इस तरीके से concept है जो vary करता है अलग-अलग लोगों के हिसाब से कि आजादी क्या है अब आज से 2500 साल पहले जब राजाओं का राज हुआ करता था उस time पे ये कोई भी आजादी नहीं मिला करत लोगों को तो ये सब जितने भी अलग-अलग वर्ग के लोग हैं ये सब लोग एकठा हुए और ये एक nationalism यानि कि राष्ट्रवाद का ख्याल आना शुरू हुआ लोगों को कि हम सब जितने भी लोग हैं भले हम सब लोग अलग-अलग इलाकों से आते हूं हम सब लोग जित तो हम सब जितने भी लोग हैं हमें मिलके अपना एक देश बनाना चाहिए तो ये जो फीलिंग थी nationalism ये एक तरीके से इन सब लोगों के आजादी के लडाई थी और जब ये nationalism वाली फीलिंग मजबूत होती चले गई तो अलग-अलग इलाकों में लोगों ने लडाईयां कर और उन सामराजियों से उन राजाओं के सामराजियों से अपने देश अलग किये हैं अपने देश बनाए हैं और जब देश बने हैं तो उन देशों में अब राज हुआ वहां की सरकारों का और सरकार किसकी होगी वो राजनीतिक पार्टी या वो पॉलिटिकल पार्टी जि चुनाव जीता है तो अब उने ये लगा कि जो भी पार्टी ने चुनाव जीता है ये पार्टी अपर क्लास लोगों के लिए और मिडल क्लास लोगों के लिए काम करने लगी तो ये जो upper class लोग हैं इनको आजादी मिल गई, middle class लोगों को ठीक ठाक आजादी मिल गई, लेकिन ये जो lower class थी इनको आजादी नहीं मिल पाई और population या जन संक्या के हिसाब से सबसे जादा बड़ा वर्ग इनहीं लोगों का था, इनको ना जमीन मिली, इनको ना हिस्सेदारी मिली तो अब जब देश बनने लगे, अलग-अलग जगहों पे देश बने, वहां की सरकारों का राज शुरू हुआ, तब भी इनके हाल बुरे थे और इस वज़े से जितने lower classes के लोग थे, इन लोगों ने फिर से protest करने शुरू किये, इन लोगों ने अपने movement शुरू किये क्योंकि अब राजशाही के system से आपने देश बना लिया, अब देश बनने के बाद आप क्या करोगे, तो आपके वस एकलोता रास्ता बनता है कि आप protest करिये, movement करिये, राजनीतिक ताकत हासिल करिये, कि आप फिर तब जाके अपने हाल सही कर पाएंगे तो इस तरीके से ये आजादी की लडाईया चलती रही यूरोप में अलग-अलग forms में, तो ये जो यूरोप की आजादी की लडाई की जो series में बना रहा हूँ, ये अलग-अलग parts में बनाऊंगा, और एक बार हम landmarks देख लेते हैं, कि हम कौन-कौन से landmarks से होते वे गुजर तो सबसे पहले हम शिरुवात करेंगे यूरोप की आजादी की लडाई की French Revolution के साथ, जो की हुई थी 1789 में, तो हमारी कहानी करीब-करीब 1800 के आसपास से शुरू होगी, फिर अलग-अलग जगहों में जो revolutions हुए हम उनको cover करते जाएंगे, फिर अगले parts में हम देखेंगे की राजनीती जब डेवलप हुई अलग-अलग इलाकों में, तो राजनीती के जो अलग-अलग विधाएं होती हैं, जो अलग-अलग aspects होते हैं, जैसे आप सुनते होंगे left-wing politics, right-wing politics, तो इस तरह की चीज़े, liberalism, conservatism, socialism, communism, ये सब चीज़े शुरू कैसे हुई, इन सब ची बड़े legendary लोगों के जिकर आएंगे, इसके बाद ये कहानी करीब-करीब 1900s के आसपास तक पहुचेगी, और 1900s में फिर हम देखेंगे कि किस तरीके से इस सब चीज़े होती रहीं, और होते होते एक बहुत बड़ी लड़ाई हुई यूरोप में, जितने भी अलग-अलग उनकी टीम बन गई और उन टीम्स में आपस में लड़ाई हुनी शुरू हुई और ये उस जमाने तक के लिहास में एक बहुत सबसे बड़ी लड़ाई थी, तो इसे वर्ल्ड वोर कहा गया, इसके बाद फिर अब यहां तक तो आजादी की लड़ाईयां एक तरीके से ओव बड़े लोगों का जिकर आएगा कि क्या क्या होता रहा कि फिर से एक बहुत बड़ी लड़ाई हुई और यूरोप की इतनी बड़ी लड़ाई हुई कि इसे इसे भी वर्ल्ड वोर कहा गया, अब क्योंकि यह पहली वर्ल्ड वोर इसे बोल दिया गया और इसे फिर दूसर बनाते चले जाओंगा और ये जो आपका Class 10th History का पहला चाप्टर है इसमें आप अगर ये दो पार्ट से स्टार्टिंगे दो पार्ट देख लें तो आपको पूरा आइडिया क्लियर हो जाएगा लेकिन जैसे जैसे आगे पार्ट बनाऊंगा उसमें आपको पूरा वर्ल्ड व्यू दिखना शुरू हो जाएगा दुनिया आपको समझ में आने लगे की कि दरसल में हो क्या रहा है और जब आप Current Affairs पढ़ेंगे कभी आप अगबार पढ़ेंगे न्यूस देखेंगे और कहीं आप देखेंगे किसी देश में कुछ हमला हुआ है या कुछ भी हु जरू होती है आज से करीब 200 साल पहले यानि कि 1750 के आसपास और इलाका है France का फ्रांस का इलाका आज के टाइम में एक देश बन गया है लेकिन इस टाइम पे फ्रांस का इलाका एक देश नहीं था फ्रांस के इलाके में सामराज्य था बर्बन खांदान के राजाओं का अब यह जो difference है कि एक सामराज्य में और एक देश में क्या फर्क होता है इस चीज़ पे मैं एक अलग वीडियो बना चुका हूँ कि देश का क्या मतलब होता है और वो वीडियो आप जरूर देखेगा आपको idea clear होगा कि देश किस चीज़ को कहते हैं और इस पूरी कहानी में हम यह देखेंगे कि हर को यह चाह रहा था कि हमें अपना देश बनाना है तो देश बनाने के तीछे क्यों पड़े हुए थे लोग इतना actually क्या होता है देश में ऐसा तो यह चीज़ आप वो वीडियो जरूर देखेगा आपको और फील आएगा इस चीज़ में समझ पाएंग और के depth में की हो क्या रहा था तो साल चल रहा है 1750 इलाका है France का जहां पे सामराज है बर बन- खानदान के राजाओं का और इस ताइम पए जो राजा थे उनका नाम था लुई 16 और जाहिर तोर्पी बर बन- खानदान के थे और इस ताइम पे जो रानी थी इनका नाम था मारी अन्टोनेट और ये हाब्सबर्ग खांदान की बेटी थी जो बर्बन खांदान का सामराज था इनके पास में एक और सामराज था आस्ट्रो हंगारियन सामराज आज के टाइम पे आस्ट्रिया हंगरी बॉजनिया सर्बिया ऐसे कई सारे इलाके हैं अलग-अलग देशों के उस ताइम पे ये देश नहीं हुआ करते थे यहां पे सामराज धूआ करता था औस्ट्रो हंगरion सामराज जिसमें राज राज हुआ करता था है्प्सबर्ग खांदान के लोगों का, तो ये जो रानी थी, मारी अंटोनेट ये हैप्सबर्ग खांदान की बेटी थी ओस्ट्रो हंग्यारियन सामराजी की बेटी तो ये जो बर्बन खांदान के लोग हैं, ये बहुत ऐशो आराम में जिया करते थे उस टाइम पे फ्रांस के इलाके की राजदानी थी पैरिस आज के टाइम पे भी है जब फ्रांस देश बन गया है तो पैरिस के थोड़ा बाहर की तरफ एक जगा थी वर्साए तो बर्बन खांदान के लोग वर्साए में एक बहुत बड़े आलीशान महल में रहा करते थे और उस time पे system ये हुआ करता था इस पूरे समाज का कि जितने भी लोग थे उन्हें बच्पन से ये सिखाया जाता था कि ये जितनी भी पूरी दुणिया है इस पूरी दुनिया को बनाया है भगवान ने हम इंसानों को भी बनाया है भगवान ने तो हम जितने भी इंसान है हमारी जिंदगी का फर्ज सिर्फ इतना है कि हम भगवान की सेवा करें और भगवान की सेवा कैसे होगी तो वो भगवान जिस भगवान ने हमारी अर्थ को बनाया इस पूरे यूनिवर्स को बनाया उस भगवान ने इन राजाओं को भेजा है और इन चर्च के लोगों को भेजा है इस धर्ती में राज करने के लिए और हम जैसे जितने भी आम लोग हैं हमारी जिंदगी का फर्ज ये है कि हम इन राजाओं के और इन चर्च के लोगों की सेवा करते रहें तो ये बच्पन से सिखाया जाता था बच्पन से बताया जाता था कि जो राजा और चर्च के लोग हैं जितना पूरा समाज है इनका ये एक तरीके से भगवान का रूप है भगवान का अफ्तार है तो आप इनकी सेवा करोगे तो भगवान खुश रहेंगे इनकी सेवा मतलब भगवान की सेवा और अगर आप इनकी बात नहीं मानोगे और आप इनके खिलाफ कुछ काम करोगे तो तो ये लोग सजा देंगे आपको और इन लोग के पास पूरी अपनी आर्मी थी पूरी यार राजशाही है इनके पास पूरी तो पूरी ताकत है इनके पास तो ये पूरे समाज का सिस्टम चला करता था कि जो नोबल्स हैं जो राजशाही के लोग हैं राजशाही के समाज इ ये authority मिली थी कि ये अपनी जिंदगी एशो आराम में गुजारेंगे और सब जितनी प्रजा है प्रजा का फर्ज ये था कि ये लोग सेवा करते रहें इन nobles और clergy के लोगों की और उस time पर जब बचपन से इतना बताये जाता था बचपन से इतना सिखाये जाता था और पूरे समाज के सब लोगों को तो लोग वाकई में ये मानने लगे थे कि जो राजशाही के लोग होते हैं इनका खून अलग होता है ये अलग प्रजाती के लोग हैं वाकई इनमें कुछ अलग होता है ये मानते थे उस time पे लोग कि राजा सिर्फ वही बन सकता है जिसमें राजश यह सब चीजे करता कौन था यह सब चीजे होती थी चर्च के थूँ जितनी भी पढ़ाई लिखाई है जितना भी समाज कैसे चलेगा उस टाइम पे चर्च के हाथ में हुआ करता था तो चर्च बच्पन से चीजे बताता था कि सब लोगों को कि आप की जिन्दगी का फर्ज ह है हमारी सेवा करना अब 1700 के आसपास एक नई चीज होना शुरू हुई थी उस ताइम पे एक से थिंकर्स फिलोसफर्स आ रहे थे जैसे वॉल्टायर रूजो जॉन लॉक यूम कैंट ऐसे बहुत सारे फिलोसफर्स और थिंकर्स थे उन लोगों का यह कहना था कि जितना भी पूरा सिस्टम है यह राजशाही और चर्च का सिस्टम यह फ्रॉड पे बेस्ट है ऐसा नहीं होता है कि भगवान ने जिस भगवान ने इस पूरे यूनिवर्स को बनाया ऐसा नहीं हो सकता है कि वो भगवान कुछ लोगों को चुनके भेजे कि इन लोगों का राज होगा तो ऐसा नहीं है कि जो system है मुनार्की का system ये natural नहीं है और इन लोगों का ये कहना था ये बस system बना दिया गया है कि बच्पन से brainwash करके रखा जाता है लोगों को और अगर लोग नहीं माने तो option क्या है सारी ताकत इन राजशाही के लोगों के पास है अपनी सेना भेच के मरवाते रहते थे लोगों को जो नहीं मानते थे इनकी बाद तो इन जितने भी thinkers थे इन लोग का ये कहना था कि जितने भी human suffering है 15-10% समाच के लोग जो राजशाही और चर्च के लोग है इनकी जिन्दगी एशो आराम में है और 90% से जादा लोग जो आम लोग है इनकी जिन्दगी कीडे मकॉडो जैसे जी रहे हैं इनसान जैसे जी नहीं पा रहे हैं तो इनका ये कहना था जितने भी human sufferings हैं इसको कैसे कम किया जाए तो ये लोग लोगों को कहा करते थे आप कोई भी चीज़ पे आँख बन करके भरोसा मत करिये किसी भी चीज़ का सही तरीका क्या है ये logic से ही निकल सकता है कि आप किसी भी चीज़ को logically analyze करो तो समझ में आ ज एक की बात जब आती थी तो इन लोगों का ये कहना था कि इनसान पैदा तो होता है आजाद होके लेकिन जब इस दुनिया में आता है तो वो बंदिशों में बंधा रहता है और ये जो सरकार है या राजशाही जो है ये एक social contract कित्रू होनी चाहिए यानि कि समाज में आपस सहमती से ये राज होना चाहिए कि कैसे कानून होंगे समाज कैसा हो गई आपसी सहमती से होना चाहिए ऐसे नहीं कि बस किसे ने कोई आदेश दे दिया पूरे समाज में ऐसा होना ही होना है और जितने लोग हैं सब को जिंदगी की आजादी मिलनी चाहिए तमाम तरे की और भी आजादियां कि वो कुछ भी पहने कोई भी धर्म फॉलो करें कोई भी भाशा बोलें हर किसी को प्रॉपल्टी रखने का अधिकार होना चाहिए पहले के टाइम में प्रॉपल्टी सिर्फ राजशाही के लोगों के पास हो सकती थी चर्च के लोगों के पास आम आदमी को भी प्रॉपल्टी रखने का अधिकार हो जो राज है वो सब को बराबरी से देखे और डेमोक्रिसी हो तो ये सब तमाम तेरी की बाते चलती रही 1700 का जितना पूरा टाइम था उस टाइम पे ऐसे से थिंकर्स पूरे समाज में ऐसी बाते फैलाते रहे ये आईडिया स्ट्रॉंग होता चला गया और उस टाइम पे पैरिस जो था फ्रांस के इलाके की राज़धानी ये एक फिलोसिफिकल सेंटर बन गया पूरे यूरोप स अलग-अलग इलाकों से लोग आते थे यहां एक से किताबे प्रिंट होती थी पबलेश होती थी पढ़ी जाती थी लोग एक बूसरे से बात करते थे डिसकुशन्स होते थे कि क्या किया जाये दुनिया भर में अलग-अलग तरे की क्लब्स इमर्ज हो रहे थे और बुक्स चप रहे थे और साइन्स आगे बढ़ रहे थी नए दुनिया खोजी जा रहे थी उन डिसकवरी इस पर बात होती थी तो इस 1700 में ये चीजे होती रही पूरे टाइम जितनी भी हम चीजे देखेंगे ये चलता रहा अब वक्त आगे बढ़ता है साल आता है 1775 इस साल एक बह अमेरिकन वर ओफ इंडिपेंडेंस यानि की अमेरिका की आजादी की लडाई अब आप इस चीजे का नाम पढ़के कन्फ्यूज मत होईएगा अमेरिका का ये मतलब नहीं है कि आज के टाइम पे जितना बड़ा इलाका अमेरिका है पूरे के पूरे इलाके में आजादी की लडाई हुई ऐसा नहीं है और आजादी की लडाई या वर ओफ इंडिपेंडेंस सुनके आप ये मत सोचेगा कि वो जो नेटिव अमारिकन्स थे जिनके इलाकों पे जिनकी जमीनों पे इन वाइट यूरोपियंस ने आ के कबजा कर लिया इन नेटिव अमारिकन लोगों क रही है उतना चाह驟ा है कर दिये इनकी जमीनों से और कबजा कर लिया तो उन नेटिव अमारिकांस ने मिलके लडाई करी वाइट यूरोपियंस के साथ एसा नहीं था और एसा भी नहीं था यह जो वाइट यूरोपियंस जो आ अमैरिका में राज करने लगे और यहां बड़े-बड़े farms बनाते थे और black जो Africans थे उनको लाके गुलाम बनाके रखते थे, काम करवाते थे, जानवरों से भी बुरे हालत में रखते थे, तो वो black Americans आपस में मिले और इन्होंने लड़ाई करी इन white Europeans के साथ ऐसा भी नहीं था. American War of Independence यह बस इतनी सी थी, कि जो North America का हिस्सा है, उसमें अलग-अलग Europe के इलाकों का राज था, France, Britain, Spain, Portugal, खास तोर पे चार इलाकों का राज था, तो वो इलाका जो North America के पूरे continent में British के अंडर था, उन British colonies ने Britain से ही लड़ाई करी थी, कि हमें अपना अलग देश बनाना है, कि हम फैसला करेंगे कि यहाँ पे क्या होगा, हम यहाँ के कानून डिसाइड करेंगे, तो इन British colonies ने Britain से ही लड़ाई करी थी, और जब यह लड़ और फिर यह United States of America आजाद हुआ, और फिर आगे के भविश में जाके यह जो 13 colonies थी, इन्होंने France का इलाका ले लिया, Spain का इलाका ले लिया, और फिर यह इतना बड़ा इलाका बना, जो आज के टाइम में हम United States of America देखते हैं, आगे के भविश में इन्होंने Russia से Alaska वाला हिस्स लिया, और जितने छोटे मोटे आईलेंड्स, जितने आसपास के इलाके थे, सब पे कबजा कर लिया, तो यह USA के हिस्ट्री था, तो American War of Independence बस इतनी थी, कि British colonies ने Britain से लडाई करी, और अपना Constitution बनाया, अपना सम्विधान, कि यहाँ पे किसी राजा या किसी Church का राज नहीं ह होगा, यह पूरा इलाका एक Republic होगा, और इन्होंने Rights of Men की घोशना करी, कि जितने भी लोग हैं, सब को उनके हक और अधिकार दिये जाएंगे, और यह एक बहुत बड़ी सी चीज थी, उस जमाने के लिहाज में, कि यह जो New Form of Government था, कि कोई राजा नहीं होगा, कोई Church के लो हैं, एक Checks and Balances का सिस्टम है, यह चीज अपलाए करी गई, और यह चीज आक्चुली काम कर रहे थी, सही तरीके से काम कर रहे थी, और यह जो Church के लोग हमेशा बूला करते थे, कि अगर Church की बात नहीं मानी, तो जलजला आ जाएगा, भगवान नाराज हो जाएंगे, ऐसा अमारिका में आराम से चल रहे थी, तो यह एक बड़ी सी चीज हुई, अब इसका असर क्या-क्या पढ़ा फ्रांस में, तो जब यह अमारिका ने लडाई करी थी, ब्रिटेन से अपनी आजादी के लडाई, तो उस टाइम पे जो लुई 16 थे, इन्होंने अमारिका की बहु सारा पैसा भेजा था, इन्हें हथियार के लिए अपनी सेनाए भी भी भीजी थी, ब्रिटेन से लडाई करने के लिए, क्योंकि ब्रिटेन और फ्रांस यह दोनों सूपर पार्स थे, तो यह दोनों में कॉंप्टीशन चला करता था, किसमें ज़ादा ताकत हो, और इन दोन लेना पड़ा था, इन्हें सेंट्रल बैंकों से, और इससे पहले मैं बता चुका आपको कि फ्रांस ने बहुत लडाईयां लड़ी ब्रिटेन से, तो उस टाइम के भी उधार इनके बचे हुए थे, तो 1775 के बाद का जो वक्त है, इस वक्त में फ्रांस के इक इलाकी की जो एकॉनमी या अर्थ व्यवस्ताथी ये श्रेंक हो रहे थी, ये कम होती जारी थी क्योंकि इन्हें उधार चुकाना था, तो इन्हें पैसा जितना आ रहा था, इन्हें देना पड़ रहा था सेंट्रल बैंकों को, अब जब राजशाही के पास पैसा कम हो रहा है, तो राज शाही ये चर्च के लोगों पे बहुत नॉमिनल लगा करते थे, समझ लीजे ना के वराबर, और जादा पूरा का पूरा टैक्स देना पड़ता था जो निचला वर्ग है समाज का, जो 90% आबादी, जो काम करने वाले लोग हैं, इन पे ये टैक्स की मार पड़ती थी, तो ये इस वज़े से 1775 के बाद फ्रांस के हाल थोड़े खराब होते चले गए, जो आम लोग हैं, इनके मतलब सेविंग्स कम होती चले गए इनकी, और इसी टाइम में 1700 के पूरे टाइम में एक चीज हो रहे थी, population बढ़ रहे थी यूरोप के अलग-अलग इलाकों में, और population क साथ गरीबी भी बढ़ रहे थी और भूंक भी बढ़ रहे थी लोगों की, अब वक्त आगे बढ़ता है 1775 से वक्त आगे बढ़के आता है 1788, इस साल हुआ ये कि फ्रांस में फसल बरबाद हो गई, किसी एक पौधे की बिमारी की वज़े से, जिसकी वज़े से खाने की कम जादा खाई जाती थी, ब्रेड की कीमते बहुत जादा बढ़ गई, इतनी जादा की गरीब आदमी खरीद नहीं पा रहे थे ब्रेड, तो 1788 में जो लोगों का भूख है, ये भूख गुसे में बदल गई, अब लोगों ने क्या किया, लूटना शुरू किया, जहां जहां जमाखोर आए, उन जमाखोरों ने ब्रेड को जमाखरना शुरू किया, कि जब कीमते और बढ़ेंगी, तो हम और बढ़ी कीमतों में बेचेंगे, लोगों के अंदर गुस्ता इतना जादा था, कि जो भी ऐसे जमाखोर थे, इनको पकड़ पकड़ के पकड़े जाते थे, इतना मारा पीटा जाता था, कि मार मार के माल डालते थे लोग, तो इतना गुस्ता चल रहा था, फ्रांस के सडकों पे, जितने भी आम लोग थे, 90% जनता परिशान हो रखी थे, तो अब उस टाइम पे सीन सिचुएशन ये था, एक तरफ तो इन नाशनलिजम वाली फीलिं होती जा रहे थी, क्योंकि वो देख रहे थे इस चीज़ को, कि समाज के 95% लोग परिशान है, और ये चाह रहे हैं कि कुछ बदलाओ हो, लेकिन बदलाओ करने की ताकत किसके पास है, बदलाओ करने की ताकत सिर्फ 5% लोगों के पास है, और ये जो 5% लोग हैं, इनके पास ताकत भले ही है लेकिन इनकी जिंदगी इतने एशो आराम में चल रही कि इन्हें फर्क नहीं पड़ रहा है कि लोग भूग से मर रहे हैं, जी रहे हैं, मर रहे हैं, काट रहे हैं, इन्हें कोई फर्क नहीं पड़ रहा क्योंकि ये अपने महलों में रह रहे हैं, अयाशी में एशवाराम में जी रहे हैं लोग भूग से मर रहे हैं लेकिन इनके पास खाने के अपने आप में कोई कमी नहीं है तो ये जितनी चीजे थी कि ये सुनिश्चित कैसे किया जाए कि चीजों की कीमते जादा ना बढ़ें जमाखोरी कम हो और किस तरीके से अनाज या ब्रेड ड चर्च के लिए तो ये चीजे चलती रही अगले साल 1789 इस साल जो राजा थे लुई 16 इन्हें टैक्सेस को और बढ़ाना था तो अब टैक्सेस को बढ़ाने के लिए इन्होंने पार्लियमेंट को बुलाया तो उस टाइन पे पार्लियमेंट का ये सिस्टम होता था कि पार् आबादी 3% थी सिर्फ समाज का दूसरा हिस्सा जो था राजशाही के लोग इनकी आबादी करीब करीब 7% हुआ करती थी और समाज का जो तीसरा हिस्सा है ये था वर्किंग क्लास के लोगों का और समाज में इनकी आबादी 90% हुआ करती थी तो पार्लियमेंट में उस टाइम पर ये सिस्टम हुआ करता था कि अगर कोई भी कानून लाना है तो इन तीनों जो समाज के हिस्से इनको एक-एक वोट दिया जाता था तो होता ये था कि क्या टैक्स बढ़ाए जाने चाहिए क्लरजी के लोग कहेंगे हाँ टैक्स बढ़ाए जाने चाहिए नोबिलिटी के लोग कहेंगे हाँ टैक्स बढ़ाए जाने चाहिए और आम जनता के लोग कहेंगे कि नहीं टैक्स नहीं बढ़ाए जाने चाहिए लेकिन अब यहाँ पे क्या हुआ दो वोट मिले हैं कि टैक्स बढ़ाए जाने चाहिए और एक वोट मिला है कि टैक्स नहीं बढ़ाए जाने चाहिए तो क्योंकि दो वोट मिले हैं तो टैक्स बढ़ा दिया जाएगा तो voting system इतना flawed था कि भले ही 90% जनता, 90% जनता एक साथ है लेकिन उन्हें सिर्फ एक vote दिया गया है, तो इतना partial system था Parliament का, तो 1789 में जब गुसे से भरे लोग Parliament में पहुँचे, उन्होंने ये demand रखी कि जो ruling class के लोग हैं, ये भी tax भरें और ये लोग ज़ादा tax भरें क्योंकि इनके पास सारा पैसा है, तो ये लोग tax भरें, हमसे ज़ादा tax ना लिया जाए, और ये जो voting का system है, ये जो voting का system की एक vote clergy, एक vote nobility, एक vote working class, इस system को change किया जाए, voting का system आबादी के लिहास से किया जाए, कि working class के लोगों के vote ज़ादा account किया जाए, इसके लावा tax को कम किया जा और जमीन बाटी जाए, कुछ जमीन तो दी जाए आम लोगों को कि वो जी सकें जिन्दगी सही से, तो ऐसी सब demands इन जो working class के जो leader लोग थे, जो business man थे, जो middle class के लोग थे, ये लोग leader थे working class representatives, तो इन working class representatives ने जब ये आवाज उठानी शुरू करी, इनकी सब demands को मना कर दिया जब फिर से parliament बुलाई जानी थी, तो फिर से ये लोग पहुचते हैं, working class के representatives और आम जनता के लोग सब पहुचते हैं parliament के बाहर, और ये देखते हैं कि parliament के दर्वाजे बंद कर दिये गए हैं, those of the parliament closed for third state, ये जो third state था, working class, इनके लिए दर्वाजे बंद हैं, कि इनकी entry नही तो ये एक तरीके से symbolism था एक तरीके का कि वो जो ruling class के लोग हैं, इने कोई फर्क नहीं पड़ता है उन आम लोगों से, और आम लोगों का कुछ भी सोचना, कुछ भी करना, उनका कोई माइने नहीं है इस सामराज में, ये symbolic gesture था एक कि दर्वाजे बंद कर दिये हैं उनके ल नहाँ पार्लियमेंट के बगल में एक बहुत बड़ा tennis court था, तो ये सब लोग उस tennis court में मिलते हैं, जितने representatives ये घोशना करते हैं कि अब ये जितना भी इलाका है, ये पूरा इलाका अब किसी राजा की जागीर नहीं है, ये इस जनता का देश है, नेशन है, और अब ये ज जितने भी लोग हैं, जितने भी आम लोग हैं, ये अब किसी राजा की प्रजा नहीं है, ये लोग अब इस देश के नागरेख हैं, ये यहाँ के citizens हैं, और ये नाशनल एसेंबली जो बनी, इसके जो head थे, उस टाइम पे वो थे Maximilian Rob Spier, अभी इनका जिक्र कई बार आएगा आगे, और Maximilian Rob Spier, ये Jacobian Club के head थे, ये Jacobian Club एक तरीके से एक revolutionary club था, जहाँ पे ऐसे जितने भी थोड़े क्रांतिकारी विचार वाले लोग हैं, इन सब लोगों का एक group था, जो secret तौर तौर पे मिला करते थे, जिससे कि ये राजशाही और चर्च की नजरों से बच के मिल सके और प्लान कर सकें कि क्या हो सकता है, क्या नहीं हो सकता है, विचार एक दूसरे से आदान प्रदान हो सके, तो Jacobian Club के लीडर थे, Maximilian Rob Spier, ये बने national assembly के head, अब यहाँ पे इस national assembly में decide किया गया कि एक constitution बनाया जाएगा, सम्विधान, और अब ये जितना इलाका है, जो देश है ये अब constitutional monarchy होगा, यानि कि ठीक है, यहाँ राजा का राज होगा, ठीक है, लेकिन अब राजा अपने मन से कुछ भी नहीं कर सकता है, उस राजा को एक सम्विधान के मताबिक चलना पड़ेगा, और ये जो सम्विधान है, ये देश की बहतरी के लिए बनाया जाएगा, य ये जो राजशाही के ruling class के लोग हैं, इनकी जिंदगी मजे में चले, बाकी लोग कुर्बानी करते रहें, इनके सुक के लिए, तो अब ऐसा नहीं होगा, सम्विधान लोगों की जो आम जनता है, जो नागरिक हैं, इनकी बहतरी के लिए लिए लिखा जाएगा, जितने भी सफ हैं, जिनके पास जमीने नहीं हैं, जितने भी professionals हैं, जितने business man हैं, जितनी औरते हैं, जो अलग-अलग वर्क के लोग हैं, उन सब की जिनकी आजादी की definition अलग-अलग है, सब को अपनी-अपनी definitions की आजादी मिलेगी, तो अब जब आपनी ये घोशना कर दी कि ये पूर रादशाही के लोग हैं, इन्होंने पूरी की पूरी सेना लगा दी, पैरिस में छावनी बना दिया उसे, करीब-करीब 30,000 लोग पैरिस में तैनात थे और आदेश ये दिया गया कि कहीं पे भी लोग इकठा नहीं होंगे, कोई भी आंदोलन नहीं करेंगे, कोई भी ऐसे नारे बाजी नहीं करेंगे, कोई कुछ भी करेगा, उसे उठाके जेल में डाल दिया जाएगा, लेकिन अब लोगों के अंदर इतना नाराजगी कि वो रुकने वाले नहीं थे, यह movement थमने वाला नहीं था, जितने आम लोग थे, उन्होंने बनाया national guards, खुद आपस मैं ऐसी तुकडियां बनाई, जिनका काम ये होगा, कि अगर ये राजशाही की सेनाएं, अगर मारपीट पे उदरती हैं, तो ये भी मारपीट कर सकें, ये भी अपने लोगों को बचा सकें, तो राजाओं की सेनाओं से लड़ने आये थे, national guards, यानि कि देश की जो सेना है, और जित तो बात आई कि Paris में एक बहुत पुराना किला था, जिसको जेल के तरह पे इस्तेमाल किया जाता था और वहाँ हतियार भी रखे जाते थे, जिसका नाम था Bestile Fold, तो बात ये आई कि Bestile Fold पे अटाक करते हैं, तो सारे के सारे लोग पहुँच जाते हैं, बेस्टाइल के किले और बेस्टाइल के जो गवर्नर हैं, उन्होंने खूब लडाई करी लोगों से, लेकिन बहुत जादा देर नहीं लड़ पाए, उन्होंने सरिंडर कर दिया, लेकिन लोगों के अंदर इतना गुस्चा था, उन्होंने गवर्नर और इन सब लोगों को मारना पीटना जो गवर्नर के एक एक इट उठा के ले गया, तोड़ तोड़ के बेस्टाइल का किला तोड़ दिया, और इन इटों को अपने अपने घरों में ले जाके लोगों ने सजाया एक तरीके से कि ये जो पुराना पास्ट रहा है, उस पास्ट को तोड़ने का ये एक निशान है ये एक निशानी है उस पुराने तूटे हुए सिस्टम की, जिसको एंबलम बना के रखा गया, और फ्रांस के इलाके का एक जंडा सोचा गया, रेड और ब्लू ये फ्रांस के रंग जिनको डिवाइड किया था वाइट ने, और ये वाइट जो था, ये रंग था बरवन ख प्रांदान ने, तो अब जुलाए में ये सब चीजे शुरू हुई, लडाई जगड़े शुरू हुए और ये चीजे चलती रही, फ्रांस अंस्टेबल था बहुत, अब वक्त आता है, दो-तीन महीने बाद, ऑक्टूबर 1789, ब्रेड की खीमतें फिर से थोड़ी सी बढ़ पैरिस से पैदल जाएंगे वर्साय तक, अब ये जब मार्च शुरू हुआ, तो ये मार्च बढ़ता चला गया, भीड़ बढ़ती चली गई, और ये प्रोटेस जब तक पहुँचा वर्साय, ये लोग वॉयलेंट हो गए, और इन्होंने वर्साय में जाके, क्योंकि वहा एक उठा के ले आए पैरिस में, यानि कि एक तरीके से देखा जाए, तो वो राजा और रानी कैदी बन गए इन लोगों के, इनको पैरिस में ले आया गया कि आप वर्साय के उस महल में नहीं रहेंगे, अब आप पैरिस में रहेंगे, ये जो देश है आपका, देश में र थे कि ये constitution को मानना पड़ेगा और इस टाइम पे जब राजा रानी को लोगों ने कैद कर लिया कैद क्या कर लिया मेहल में ही रखा लेकिन अब उनके force पे हैं वो तो यहाँ पे जितने clergy के लोग थे जितने church के लोग थे जितने nobility के लोग थे भागने लग गया फ्रांस से अ इनकी संपतियां पे खुद कबजा कर लो अब यहाँ पे लिखा गया constitution यानि की समविधान और बहुत radical changes किये गये इसमें सबसे पहले जो ruling class थी उस ruling class के privileges को खत्म कर दिया गया जो divine authority थी feudalism इस system को खत्म कर दिया गया कि अब कोई आदमी किसी जमीन से जुड़ा नहीं है कि अब राजशाही के लोगों ने जमीन खरी दी तो वो लोग जुड़े हैं उस system से feudalism को तोड़ा गया जो जमीन है इसका distribution किया गया राजशाही के लोगों से जमीन ले ली गई बाट दी गई छोटे छोटे किसानों में declaration of rights of men यह किया गया यानि कि हर आदमी के अधिकार हक और अधिकार decide किये गए कि उन्हें अब जिंदगी जीने का अधिकार है life, liberty, equality कि यानि कि जो राज है अब भेदभाव नहीं करेगा सब को बराबर तोर पे देखेगा सब को property का मतलब एक अधिकार है free speech का अधिकार है औ और free religion का धिकार है कि अब church अपने धर्म को थोपेगा नहीं किसी पर कितना मानना है कितना नहीं मानना है यह इनसानों पर है free speech की कोई आदमी राजा के खिलाफ church के खिलाफ अपने विचार रख सकता है और इसके बाद centralized system of uniform laws की अब जो कानून होंगे वो पूरे के पूरे सम दमाज में चाहे ruling class के लोगों चाहे गरीब class के लोगों कानून सब के लिए एक होगा ऐसा नहीं कि ruling class के लोगों ने crime किया तो उन्हें सजा नहीं दी जाएगी ऐसा नहीं होगा अब सब के लिए uniform laws है voting rights खोले गए सब आदमियों के लिए और तो को अभी भी voting का राइट नह ने employees के तौर पर रखेगी जो church के जो जमीने हैं इनको बेश दिया गया अब इसके बाद कुछ business man लोगों के लिए भी किया गया जो internal customs duty है इनको abolish कर दिया गया कि अब France के अंदर के जितने भी इलाकों में आप समान एक जगा जगा से दूसरी जगा ले जाओगे आपको जगा जगा टैक्स नहीं देना पड़ेगा uniform system रखा गया weights का पहले के टाइम में हर जगा का weights का system अलग है तो आप एक जगा से कोई चीज लाओ दूसरी जगा बेशने ले जाओ तो वहाँ अलग तरीके से उस चीज को तौला जाता है तो uniform system बनाया गया weights का कि अब किसी भी चीज का एक fix उसका weight है तो आप वही चीज कहीं से एक जगा से दूसरी जगा लाओ तो confusion नहीं होगा कि ये चीज है कितनी actually तो इस तरीके से इसके बाद फिर French इसको एक common language के तौर पे choose किया गया पहले French भाषा सिर्फ ruling class के लोग बोलते थे जो आम वर्क के लोग हैं वो अलग-अलग भाशाए बोलते थे French भाषा को फिर आम लोगों के लिए चुना गया जितने भी higher post थे जो पहले fix रहते थे reserved रहते थे राजशाही के लोगों के लिए उनको आम public के लिए खूला गया इसके बाद नया calendar इंट्रोड्यूस किया गया एक नया religion इंट्रोड्यूस किया गया ऐसे बहुत radical changes थे उस जमाने के लिहाज से और France अब एक constitutional monarchy था यानि कि राजशाही है लेकिन समविधान के साथ अब यहाँ पर आते आते जो राजनीती है France की ये दो हिस्सों में divide हो चुकी थी एक हिस्सा था revolutionaries का यानि कि ऐसे लोग जो इस revolution के साथ थे और ऐसे लोग जो anti-revolutionaries थे यानि कि जो लोग राजशाही और चर्च के लोगों के साथ थे और अगर पार्लियमेंट में जहां ये लोग बैठा करते थे तो revolutionaries जो लोग एक बदलाओ चाहते थे ये left side की तरफ बैठा करते थे और वो लोग जो anti-revolutionary थे यानि कि जो लोग ये चाहते थे कि जैसा हमेशा से होता आया है जो सैकडो सालों से होता आया कि राजा महराजाओं का राज है बाकी सब लोग प्रजा है ऐसे लोग right side में बैठा करते थे anti-revolutionaries तो यहां से जो आप सुनते होंगे left wing politics, right wing politics नाम जो है नाम यहां से आये है कि जो लोग बदलाओं चाहते हैं फिर वो left wing में आये और जो लोग conservative type के थे कि हमेशा से जैसा चल रहा है रूडी वादी वैसा ही होना चाहिए वो right में आये तो यहां से नॉमन क्लेचर आया राजनीतिक विचारधारा होगा तो खेर अब यहां पे revolution हो चुका था और ताकत में revolutionaries थे तो अब revolutionaries जब ताकत में थे तो इन्हों ने क्या किया जो anti-revolutionaries हैं जो church और राजशाही को support करने वाले लोग हैं इनको jail में डालना शुरू किया क्योंकि इनको ही डर था कि अगर यह लोग ताकतवर होते रहे तो फिर से revolution को turn back कर देंगे constitution को खतम कर देंगे और यह जितना revolution हुआ है यह सब बरबाद हो जाएगा तो अब इन्हों ने jail में डालना शुरू किया ऐसे जितनी भी supporters थे nobility के supporters, clergy के supporters और भविश में अब जब यह इनका तरीका बना कि जितने भी anti-revolutionaries हैं इनको jail में डालो फिर आगे भविश में यह होने लगा कि कोई आदमी अगर revolution के साथ है लेकिन Rob Spear के खिलाफ कुछ बोल रहा है या Jacobian Club के खिलाफ कुछ बोल रहा है उसको भी उठा के jail में डाल देंगे यानि कि शुरुवात कहां से हुई थी और होने क्या लगा और सजा देने का एक नया तरीका ढूडा गया guillotine यानि कि लोगों के सरधर से लग किये जाएंगे एक कहा जाता था इसे clean manner of death कहा जाता था तो अब ये सब चीजे चल रही थी राजनीती में अब यहाँ पे जब राजा और रानी इनको वर्साय के महल से पेरिस में ले आया गया तो अब ये लोगों को लगने लगा फ्रांस के लोगों को कि ये जो आस्ट्रो हंगारियन सामराज है ये जरूर अटाक करेगा क्योंकि जो रानी है वो हैब्सबर्ग खांदान की बेटी है पहली बात और दूसरी बात फ्रांस के लोगों ने लड़ाई करी अपने रूलिंग क्लास के लोगों को हटा दिया तो उस पूरे सिस्टम वो जो पूरा सिस्टम चल रहा है हर जगा के इलाके के जो रूलिंग क्लास के लोग है सब लोगों के अंदर एक डर आ जाएगा कि अगर फ्रांस के लोगों ने ये कर दिया तो कहीं ऐसा नहों कि हमारे सामराज के सब आम लोग, गरीब लोग मिलके हमारा तक्ता पलट ना कर दें तो सब लोग मिलके आएंगे इस सिस्टम को रिवर्ट करने तो फ्रांस के लोगों के दिमाग में ये था कि ऐसा जरूर हो सकता है कि आस्ट्रो हंगारियन सामराज जरूर अटाक करेगा अब इसी दोरान सब चीजे चलती जा रहे थी 1791 में ये होता है कि जो राजा और रानी थे ये किसी तरीके से बच के निकलते हैं पैरिस के महल से और ये भागने की कोशिश करते हैं कि आस्ट्रो हंगारियन सामराज जिम में भाग जाएं तो कम से कम ये सेफ हो जाएंगे और जब ये वहाँ से निकले तो बॉर्डर के आसपस जाते जाते इनको पकड लिया गया पहचान लिया किसी ने कि ये तो राजा और रानी है हमारे इनको पकड लिया गया और इन्हें दुबारा से अब की बार जेल में डाला गया पिछली बार तो महल में कैद थे ये अब की बार ये ने वाकई में जेल में डाल दिया गया क्योंकि अपराधियों के जैसे काम कर रहे थे और अब क्योंकि राजा जो इलाका है इलाके का राजा वहाँ से भागने की कोशिश कर रहा है तो इसका मतलब अब राजा पे भरोसा नहीं किया जा सकता तो अब फ्रांस जो है ये अब एक constitutional monarchy नहीं रहे कि सकता है क्योंकि ऐसे राजा पे कैसे भरोसा करें जो अपना सामराज छोड़ के भाग रहा है तो इस चीज ने जो revolution था इसको और जादा radicalize कर दिया पहले ही revolution radicalize हो रहा था कि anti revolutionary लोगों को जेल में डालते डालते यो लोग किसी आदमी को भी उठा के जेल में डालने लग जा रहे थे जो आदमी Rob Spier के खिलाफ क्योंकि Rob Spier और Jacobian Club के लोग अगर गलत फैसला करें तो गलत फैसले को गलत बोलना इसमें क्या गलत बात है 1791 इस टाइम पर Rob Spier जो थे Maximilian Rob Spier इसने खुद को डिक्टेटर बना लिया सारी की सारी ताकते इसने खुद पर ले ली और यहां पर revolution जो था French revolution वो एक तरीके से derail हो गया बना किस लिए था और होने क्या लग गया यहां से आपको फर्क नजर आएगा Rob Spier ने ये एम रखा कि हमें सबसे पहले revolution को बचाना है क्योंकि यह जो anti-revolutionaries हैं यह revolution को तोड़ देंगे तो यहां पर शुरू हुआ reign of terror यानि की देहशत का राज जितने भी radicals थे इन्होंने constitution को suspend कर दिया गया और जितने भी anti-revolutionaries थे जो nobility है clergy के लोग इनको मारना शुरू कर दिया लोगोंने कम से कम 25 से 30 हजार लोग मारे गए और कोई भी आदमी सिर्फ nobility है clergy नहीं जो लोग revolution के साथ हैं लेकिन Rob Spier की बुराई अगर जरा सी बुराई भी कोई कर देता था उसको उठा के guillotine में ले जाके मार दिया जाता था तो Rob Spier एक supreme leader बन गया और ये अपने पागलपन करने लग गया भविश्य में इस time के आसपास जो राजा और रानी थे इनको भी guillotine कर दिया गया इनको भी जान से मार दिया गया और क्योंकि अब राजा रानी है ही नहीं तो France अब एक republic बना इतिहास में पहली बार कि अब France में कोई राजा या रानी नहीं है France एक republic है और 1792 में France डेकलेर करता है war Austria पे और ये जो Rob Spier का राज हुआ ये राज इतना जादा खराब था कि Rob Spier ने एक secret police लगा दी थी पूरे समाज में ये देखने के लिए कि कौन लोग खुश है revolution से और कौन लोग कैसी कैसी बाते कर रहे है अगर आप Rob Spier की जरा सी बुराई भी कर दे तब भी हो सकता आपको जान से मार दिया जाए तो इतने terror में लोग जी रहे थे उन दो-तीन सालों में लोगों ने जो revolution किया था जो राजशाही से लड़े लिये थे इसलिए नहीं लड़े थे कि जो ये होने लग रहा था Rob Spier के अंडर तो लोग इतना तंग आ गए थे Rob Spier से Rob Spier अपने Parliament के लोगों को मरवाने लग गया था कि उसको हर किसी में दुश्मन नजर आने लग गया था पागलपन सवार हो रहा था उसे तो इन सब के चलते Rob Spier का राज सिर्फ तीन साल रहा दो से तीन साल 1794 में यहां तखता पलट होता है और जितने लोग होते हैं सब मिलके यह डिसाइड करते हैं कि Rob Spier को हटाना है Rob Spier का थकता पलट हुआ और फाइनली Rob Spier को ही गिलिटीन दिया गया उसका सर धर से अलग किया गया और इस तरीके से खत्म हुआ End of Reign of Terror अब जब Rob Spier का खत्मा हुआ तो यहां पे जो ताकत में जो लोग आये दुबारा से 1795 में ताकत में आये conservative लोग वो जो anti-revolutionary थे जो राजशाही के support में थे उन लोगों वो लोग दुबारा से ताकत में आये इन लोगों ने मिलके अपनी एक डारेक्टरी बनाई पार्लियमेंट के जैसे और इन्हों ने वो जो radical सा constitution था वो जो French revolution की निशानी था उस constitution को हटा दिया और अब इन्हों ने decide किया कि ये जितनी democracy French revolution ने दी इस democracy को कम किया जाएगा जो radical से इनको दबाया जाएगा खत्म किया जाएगा और ये जो conservative थे एक चीज समझ गये थे कि अब इतना revolution हो चुका है तो समाज exactly वैसा नहीं हो सकता जैसे पहले था थोड़ा सा उन्हें balance बनाना पड़ेगा पुराने और ने तरीकों में और लेकिन अब यहाँ पे इन्हों ने क्या किया voting rights को limit कर दिया गया फ्रेंच revolution में जैसे ही था सारे आदमियों को vote देने का धिकार है तो voting rights को limit किया गया कि सिर्फ अमीर लोग जो voting का tax दे सकते हैं सिर्फ वही लोग vote देंगे गरीब लोग vote नहीं देंगे और यह कहा गया क्योंकि गरीब लोग बहुत आराम से manipulate हो जाते है और इन गरीब लोगों की वज़े से Rob Spear जैसे लोगों का rise होता है तो इस वज़े से इनको फिर voting rights इनसे छीन लिएगे गरीबों से और France के बाहर लडाई चलती रही France ने जो Austro-Hungarian सामराज जिससे लडाई की गोशना करी ये चलती रही और नए नए जगहों पे France की सेनाए जाती रही और जितने जितने छोटे मोटे लेवल के राजा थे उनको हटा के दूसरे राजा बनाने शुरू कर दिये और 1795 के बाद यहाँ पे rise होना शुरू होता है एक military commander का जिनका नाम था Napoleon और French Revolution से पहले ऐसा होता था कि जितने की top post होते थे top post सिर्फ ruling class के लोगों के लिए होते थे आम आदमी उन बड़े ओधों पे नहीं आ सकता था French Revolution ने यह कानून हटा दिया था तो Napoleon एक आम परिवार से आया हुआ लड़का अपनी काबिलियत से एक अच्छे खासे commanding position पे पहुँच गया तो Napoleon एक तरीके से revolution का embodiment बनता चले गया एक commander के तौर पे तो यहाँ पे हमने देखा कि किस तरीके से French Revolution हुआ और किस तरीके से French Revolution में एक break लगा और फिर से conservative लोग ताकत में आ गया और constitution वापस से ले लिया गया अब यहाँ पे 1795 के बाद France बहुत unstable हो रखा था stability नहीं आ रही थी लोग चाह रहे थे कि constitution दुबारा लाये जाए चीजे दुबारा करी जाए लेकिन ताकत में conservative लोग थे इन्हें अपनी जमीने बचानी थी तो यह tussle चल रहा था balance system नहीं बन रहा था और power vacuum था कि जो राजा है राजा चले गए जो बड़े leader थे रॉबस्पियर वो भी चले गए तो अब power vacuum है इस power vacuum में क्या किया जाए तो यहाँ rise होता है फिर Napoleon का और अब वक्त आता है 1799 AD इस साल Napoleon वापस आते हैं फ्रांस में और यह देखते हैं कि फ्रांस बहुत unstable हो रखा है इस चीज में Napoleon step up करते हैं इस situation में और Napoleon तखता पलट करते हैं इस directory का इस conservative directory का और यहाँ से Napoleon का राज चुरू होता है Napoleonic era और यह जो Napoleon का राज है इसके बाद की कहानी हम देखेंगे अपने अगले parts में और यहाँ पे end होता है यूरोप की आजादी की लडाई का पहला part हम देखेंगे चेए